Hello friends, welcome to Shilpa's kitchen and recipes. आज मैं शेयर करने वाली हूँ मार्केट स्टाइल Veg momo की रेसिपी। साथ ही कुछ टिप्स और ट्रिक्स भी शेयर करने वाली हूँ ताकि आप घर पर कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा मोमोज़ बना सकें। इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक देखें बिना स्किप किए, और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करें। तो चलिए बिना देर किए फटाफट मोमोज़ बनाना शुरू करते हैं। मोमोज़ बनाने के लिए सबसे पहले मोमोज़ का स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक कप फाइनली चॉप्ड किया हुआ बंदा गोभी लिया है। मैंने इसे चॉपर में चॉप किया है। आधा कप ग्रेट किया हुआ गाजर, एक बड़े साइज़ का प्याज फाइनली चॉप्ड किया हुआ, एक बड़ा चम्मच फाइनली चॉप्ड किया हुआ लहसुन, एक बड़ा चम्मच फाइनली चॉप्ड किया हुआ अदरक, दो से तीन फाइनली चॉप्ड किया हुआ हरी मिर्च और थोड़े से फाइनली चॉप्ड किया हुआ हरा धनिया लिया है। सबसे पहले हम सारी चीज़ों को एक बड़े से बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को अच्छे से। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम ढक कर 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे ताकि सब्जियों का एक्स्ट्रा पानी वो सारा रिलीज़ हो जाए। अब एक दूसरे बाउल में मैंने यहाँ पे एक कप मैदा लिया है। इसमें बस दो चुटकी नमक डालेंगे, मिक्स कर लेंगे अच्छे से। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और मोमोज़ के लिए डो तैयार कर लेंगे। डो हमारा बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होना चाहिए। डो सेमी सॉफ्ट होना चाहिए, बिल्कुल इसी तरह होना चाहिए। अब हम एक छोटा चम्मच रिफाइंड ऑयल लेंगे और डो में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम डो को ढक के 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे ताकि डो अच्छे से सेट हो जाए। अब हम स्टफिंग चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इसमें से कितना सारा पानी निकला है। अब हम एक बाउल लेंगे और उसके ऊपर एक छलनी रखेंगे और छलनी के ऊपर एक साफ पतला कॉटन कपड़ा रखेंगे और उसमें सारा स्टफिंग को डालेंगे और निचोड़ के स्टफिंग का सारा एक्स्ट्रा पानी हम निकाल देंगे। और इसमें से जो पानी निकल रहा है इसे हम आटा गूंदने में, सब्जी में या फिर पेड़ पौधों में दे सकते हैं। अब आप देख सकते हैं मोमोज़ के लिए स्टफिंग कितने अच्छे से ड्राई हो गया है। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मोमोज़ के लिए हमारा स्टफिंग तैयार है।
और 10 मिनट बाद मोमोज़ के लिए हमारा डो भी अच्छे से सेट हो गया है। अब हम डो को दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे और एक हिस्से को साइड पे रखेंगे और इसे हाथ से घुमाते हुए गोल कर लेंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा मैदा डालेंगे और बेल लेंगे। इसे हमें बहुत ज़्यादा पतला बेलना है, मोटा बिल्कुल भी नहीं बेलना है। जैसे रुमाली रोटी बेला जाता है बिल्कुल उसी तरह। आप देख सकते हैं इसे ऐसे ही पतला बेलना है। अब हम एक ग्लास लेंगे और रोटी को ग्लास से ऐसे गोल गोल कट कर लेंगे। इस तरीके से मोमोज़ बनाने से सारे मोमोज़ एक ही साइज़ के बनेंगे और एक एक करके मोमोज़ बेलने में बहुत ज़्यादा टाइम भी लगता है और इस तरीके से मोमोज़ बनाने से टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है और बहुत कम समय में हम ढेर सारा मोमोज़ बना सकते हैं। अब हम साइड वाला आटा को ऐसे करके निकाल लेंगे और इसे डो के साथ मिक्स कर लेंगे और दोबारा मोमोज़ बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। अब हम मोमोज़ के लिए तैयार किया हुआ पूरियों को एक प्लेट में निकाल के साइड पे रख देंगे। अब हम एक पूरी लेंगे और इसमें स्टफिंग डालेंगे। स्टफिंग हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, जितना आ जाए उतना ही डालेंगे। और इसे इस तरीके से फोल्ड करते हुए इसे हम कवर कर लेंगे। मोमोज़ का साइज़ आप अपने हिसाब से बड़ा या छोटा कर सकते हैं। और इसे अच्छे से इस तरीके से उंगली से प्रेस करते हुए अच्छे से कवर कर लेंगे और हमारा पहला मोमो तैयार है। अब मैं आपको दूसरा मोमो बना के दिखाती हूँ। अब दूसरा पूरी लेंगे और इसमें स्टफिंग डालेंगे और बिल्कुल पहले के जैसे इसे फोल्ड करते हुए अच्छे से कवर कर लेंगे। आपको जो डिज़ाइन इजी लगता है आप मोमोज़ के लिए वो डिज़ाइन बना सकते हैं। मोमोज़ के डिज़ाइन से इसके टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अब मेरा दूसरा मोमो भी बन के तैयार हो गया है। अब मैं मोमोज़ का और एक डिज़ाइन आपको बताती हूँ। एक पूरी लेंगे और उसमें स्टफिंग डालेंगे और स्टफिंग को पूरी के सेंटर में अच्छे से रखेंगे और इसे बिल्कुल उसी तरह फोल्ड करेंगे जैसे हमने पहले वाले मोमो को फोल्ड किया है, लेकिन इसका हमें आधा फोल्ड करना है और इसे बस ऐसे करके प्रेस करेंगे और अच्छे से स्टफिंग को कवर कर लेंगे और हमारा मोमोज़ के लिए दूसरा डिज़ाइन भी तैयार है। और मैंने इसी तरह से आठ दस मोमोज़ बना लिए हैं, जितना मेरे कढ़ाई में स्टीम होने के लिए आ जाए। मेरे पास इस तरीके का स्टीमर प्लेट है तो मैंने ये लिया है। अगर आपके पास मोमो स्टीमर है तो आप मोमोज़ उसमें स्टीम कर सकते हैं। अब हम प्लेट में थोड़ा सा ऑयल ग्रीस कर लेंगे ताकि मोमोज़ जो है वो प्लेट में चिपके नहीं। अब हम बनाए हुए मोमोज़ को इस प्लेट में रखेंगे।
मैंने यहाँ पे गैस पे कढ़ाई में पानी रखा है गर्म होने के लिए और जब पानी अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें स्टीमर प्लेट रखेंगे और इसे कवर कर देंगे और मोमोज़ को 10 मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे स्टीम होने के लिए देंगे। 10 मिनट बाद हमारा मोमोज़ जो है वो अच्छे से स्टीम हो गया है। मैं आपको एक मोमो सामने से दिखाती हूँ। अब हम मोमोज़ को गरम-गरम ही सर्व करेंगे क्योंकि मोमोज़ गरम-गरम खाने में ही अच्छा लगता है। ठंडा होने के बाद ये टाइट हो जाता है और खाने में मज़ा नहीं आता है। आपको जब भी मन करे मोमोज़ खाने का, आप इस तरीके से कम समय में घर पर ढेर सारा मोमोज़ बना सकेंगे। अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।